हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं इस्टेडी फीर आफ फिजिकल एजूकेशन चैनल दोस्तों आज की वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टिन कोस्चन्स लेकि आए हूं आल टॉपिक से पचाहस एमसी की कोस्चन्स है एक एक कोस्चन्स आप डेटेल में देखते जाएगा कोई भी कोस्चन स्कीप मत कीजेगा सुन से लाश्ट तक वीडियो देखिए और दोस्तों जैसा कि आप फिजिकल एजूकेशन के किसी भी कमपटेशन इक जाम का प्रिप्रेशन कर रहे हैं आल टॉपिक का फिवरी सेशन मैंने कमप्लेट करा दिया है एंड बीपीएसी टीया टू में मैंने उन्ही असी असी वीडियो उसका प्रैक्टिस कराया है सभी टॉपिक को डीटेल में अच्छे तरीके से दोस्तों जिसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है एक वीडियो जरूर दू और संभव हो सके का दो वीडियो भी अपलोड हो जाएगा बर डेली एक देने की कोशिस जरूर करूंगी तो दोस्तों जैसा कि आप कोई भी कंपरिशन का एक्जाम प्रेपरिशन कर रहे हैं मैं इसाथ जूर रही है डेली बेसेस पे जैसा कि एक कोशिस दोस्तों बाहर से बाहर नहीं होता है जिसने भी आपने एक जाम दिये होंगे मैंने आपको एक टॉपिक को अच्छे से कवर कराया हुआ है तो चलते हैं आज के कोशिस के तरफ कोशन है दोस्तों 2012 उलम्पिक में उस खेल का नाम बताईए जिसके फाइनल में आमने सामने एक ही देश की टीम थी तो दोस्तों वह खेल है बीच बॉलिवार दोस्तों लंदन में हुआ था और यह तीसवा उलम्पिक था जिसमें भारत में छे पदग दिए जिता था दो रज़त एंड चौर कांसे पदग दो रज़त पदग जिसमें से कुस्ती में दो पदग एक रज़त एक कांसे कुस्ती में एक रज़त पदग सुसिल कुमार 66 केजी फ्रेश टैल में और एक कांसे पदग कुस्ती में योगिस्वर्दत 60 केजी फ्रेश टैल में एंड दो निसाने बाजी में जिसमें से एक रज़त एक कार से जीता था तो निसाने बाजी में एक रज़त पदक जीता था बिजय कुमार 25 मिटर रैफीट फायर फिस्टो में एंड निसाने बाजी में कार से पदक गगर नारंग 100 मिटर एर रैफल में जीता था और दोस्तों जो जैदिप कर्माकर था जैदिप कर्माकर जो है पचास मीटर एर राइफल फ्रोन में सिर्फ एक अंग से कांसे पदक से चुके थे तो एक कोस्टन भी आ सकता है जैसा कि और दोस्तों बेड़िविंटर में एक कांसे पदक जीता था तो दोस्तों दोस्तों बारे लंदन ओलंपिक में एक कोस्टन आया हुआ था एंड मुक्की बादी में कांसे पदक एमसी मेरी काम न जीता था एंड दोस्तों तीस्वाँ ओलंपिक दोहजार शुले तीस्वाँ ओलंपिक रियो ओलंपिक जो है स्वाई दोस्तो रियू उलम्पिक जो है 2016 एक तिस्वाँ उलम्पिक है जिसमें दो पदक भारात ने जीता था एक रज़त पदक पीवी सिंधू बेर्मिंटर ने और ये काँ से पदक साच्छी मली एंड 2016 रियू उलम्पिक में दीपा करमा कर जो है बिनाश्टिक वर्ड इस पर धामी चोथी अस्थान पर रही है नेक्ट कोश्चन है दोस्तो जितना संभव होसे का एक्स्प्लेंग करूंगी नहीं तो आपके कीवल कोश्चन का एंसर दे जाओंगी क्योंकि आपको लगता होगा कि बहुत ज़्यादा डिले हो रहा है और टाइम वेस्ट हो रहा है तो आपके उसर मैं कोशिस करूंगी कि साट में कप्लिट करने की नेश्ट है रंगा स्वामी कप किस खेल से समंधित है तो दोस्तो आप सबको पता है रंगा स्वामी कप होकी खेल से समंधित है वो भी रंगा स्वामी कप पुरुस हांकी से रिलेटेड है इसको भी आद रखेगा आधा अधुरा ज्यान रहेगा तो हमेसा आप फसेंगे तो रंगा स्वामी कप पुरुस हांकी से समंधित है जिनके लेडी रतन टाटा कप महला हाकी से रिलेटेड है हाकी के अंदर और कप और ट्रॉफी के अंदर गाल वेटन कप, बेगम रसूल ट्रॉफी, महराजा रडीश सिंह गोल्ड कप ध्याचन ट्रॉफी, नेहरु ट्रोफी, सिंधिया गोल्ड कप लाल बहादु सास्त्री कप, विलिंगटन कप, इंद्रा गाधी गोल्ड कप, अजलन शाह कप, बिश्रु कप, आलपस कप, आगाखा कप, गुरु गपपा गोल्ड कप, कुडाकु कप, गुरु नानक कप, कलपपक ट्रॉफी आधी रिलेटेड है नेक्स्ट है, कबर्टी की कौन सी सैली अंतराश्टी इस्तर पर मानने है तो कबर्टी की तीन सैलियों में खेला जाता है, संजीवनी, अमर और गामिनी, जो अंतराश्टी इस्तर पर मानने है, संजीवनी नेक्स्ट है निवन में इसे पहला भारतिय कौन है जिसने गर्ण इसलेम प्रतिविता जीती है तो दोस्तों ओ है लियंडर पेस लियंडर पेस जो है पहले भारतिय है जो गर्ण इसलेम प्रतिविता जीते है और लियंडर पेस ने ओलंपिक में 1996 अट्लेंटा उलम्पिक में कांसे पदब जीते हैं नेक्स्ट है पहला विस्टो कप फुटबाल किस देश में आये जित हुआ था तो दोस्तो पहला विस्टो कप फुटबाल यानि फीफा वर्ल्ड कप उरुगवे 1930 में संपन हुआ था ठीके उरुगवे 1930 में पहला विल्ल कप सुरू हुआ था एंड दोस्तो इकिस्वा विस्वा विल्ल कप फीफा विल्ल कप 2022 दोहा कतर में संपन हुआ है एंड तेस्वा दोहजार चब्विस में संपन होगा संजित राज अमेरिका मेक्शिको कनाडा बे एंड नेक्ट है उस जर्मन देश का उस जर्मन देश के खेल का नाम बता ये जिस पर बॉस्केर बॉल खेल अधारित है तो है कॉर्फ बॉल नेक्ट है महिलाओं के लिए राष्टिय खेल समारोग किस सन में सुरू किया गया भारत में उलम्पिक भवन बनाने की युजना किस शहर में है तो ये इसका राइन एंसर होगा नए दिली दोस्तो इसको आप कंफर्म कर लिजेगा मैं 100% कंफर्म नहीं हूँ ने 99% हूँ नेक्स्ट है दोस्तो विश्व सारविक सिछा कांग्रिस का मुख्याले कहा इस्थित है तो यहाँ अमेरिका में इस्थित है नेक्स्ट है किस उलम्पिक में पहली बार सिंथेटिक ट्रेक का प्रियोग किया गया तो 1968 मेक्सिको सिटी उलम्पिक में नेक्स्ट है करणम मलेश्वरी भारतिय महिला भारत तोलक भारत के लिए महिलाओं में प्रफम उलंपिक पदक लाने वाली, खिलाड़ी किस राजी की रहने वाली है यह आदर प्रदेश की रहने वाली है इनोने दोखजाद सिद्नी उलंपिक में भारत के लिए कोई पदक इतने वाली परफम महिला है पैने दोस्तो नेक्ट कोस्चन है क्रिकेट का कौन शा मैदाउंट सबसे उचाई पर इस्थित है वो है हिमांचल प्रदेश में इस्थित चैल इंडिया नेक्ट है विंड गेज की संबन्ध में क्या भी सम है दोस्तो विंड गेज हवा का व्येग मापता है और विंड वांड गेज हवा की दिसा मापता है एक कोस्चन आ सकता है जो भी मैं बता रही हूं दोस्तो ध्यान से सुनेगा तो विंड गेज हवा का व्येग मापता है तो ह हवा का वेग जो है खेलों में 100-200 मिटर दोड में मापा जाता है लंबी कूद में मापा जाता है लंबी कूद उची कूद में मापा जाता है एंड 110 मिटर बाधा दोड़ में और 100-200 दोड़ में तो दोस्तों जैसे कि जो 100 यहाँ पे अंसर हो जाएगा क्या बीसम है तो 400 मिटर में हवा का वेग नहीं मापा जाता है 100 मिटर बाधा दोड़, 200 मिटर दोड़, लंबी कुद में मापा जाता है 100-200 मिटर दोड़ में हवा का विग 10 सेकिन मापा जाता है और बाधा दोड़ में बाधा है तो 13 सेकिन ज़्यादे समय लगेगा एंड लंबी कूद जंप करना है तो इसमें 5 सेकिर का हवा का विग मापा जाता है एक कोशन आया था यूपी टी जटी दो हज्जार 21 मिए नेश्ट है बिश्चु का सबसे पुराना खेल कौशा है तो दोस्तो कुश्ती है आफसर नंबर गोई यहाँ पर राइट है नेश्ट है निवन में से किस खेल का संबन्ध थामस कप से है दोस्तो थामस कप का संबन्ध बेर्मिंटर से है यहाँ पे दोनों चीज़े याद रखेगा थामस कप बेर्मिंटर पूरुस से है जबकि उबिर कप बेर्मिंटर महिला से है थामस कब मैमिटर पुरूस जो 1948 से सुरूफ हुआ है और उबिल कब मैमिटर महिला जो 1987 से सुरू हुआ है नेक्ष्ट है प्रतीक वर्ड्स के पहले माँ जन्वरी में कौन सा ग्रैन इसलेम टूर्णामेंट सुरू होता है तो दोस्तों Grand Isleam Tournament जो है चार है Australian Open, French Open, Bimbledon Open and Eust Open तो जन्वरी के परते एक वर्स के पहले माँ सुरुवात में Australian Open सुरू होता है जैसे कि दोस्तों Grand Isleam Tournament जो है टेनिस के एक साल में चार बड़े टूनामें आजित होते है Grand Isleam किसे बुला जाता है एक वर्स में चारो टूनामेंट को जितने वाले खिलाड़ी को जिसमें से Australian Open 1905 में सुरू हुआ जो विक्टूरिया के मेलबूर्ण पार्ग में खिला जाता है जन्वरी के मामी हार्ड कोट पर और French Open 1891 से खिला जा रहा है जिसको French Open को रुनाल्ड गैरोस भी बुला जाता है यह France परिस के स्टेंड रुनाल्ड गैरोस इस्टेडियम में खिला जाता है मैजुन में क्ले कोट पर यान लाल मेंटी की मजरी पर तीसरा होता है विम्बल्डन Grand Isleam जो इंग्लेंड में है सबसे पुराना टेनिस का Grand Isleam है जो टेनिस का सबसे सरस्ट है Grand Isleam डुनामिन बुला जाता है विम्बल्डन को जो 1877 से शुरू हुआ जो जून जुलाई महिने में खिला जाता है ग्रास कोट पर और चौथा है US Open जो अमेरिका में 1881 से शुरू हुआ और अगस सितंबर महिने में खिला जाता है हार्ड कोट पर यानि कि आपको याद रखना है सबसे पुराना कौन है 1877 में शुरू हुआ बिम्बल्डन इंग्लेंड एंड इचारो टूनामेंट आश्रियन ओपन एंड यूस ओपन दुन हाड कोर पर खिला जाता है जबकि फ्रेंच कोपन फ्रेंच ओपन कले कोट पर और बिम्बल्डन ओपन ग्रास कोट पर पर फ्रतेक वर्ष के सुरुआत में यानि पहले माह में आश्रियन ओपन जन्वरी में के माधे में फिर फ्रेंच ओपन मैं जुन में फिर बिवर्डन ओपन जुन जुलाई में फिर यूर्श ओपन अगासी तमर में खेला जाता है नेक्स्ट है जिस प्रकार बेल्विंटन में विंटन चैंपियंशिप है उसी प्रकार टेनिस में कौन सी चैंपियंशिप है तो वह है डेविश कॉप नेक्स्ट है खेलों में दिये जानी वाला बिस्टो का सरुसिष्ट पुरस्कार कौन सा है वह है ओलंपिक आर्डर पुरस्कार बिस्टो का सरुसिष्ट अब भारात का सरुसिष्ट राजियो गांधी खेलरत पुरस्कार था लेकिन अब उसका नाम बदल करके मेजर ध्यान च खिलरतन पुरिसकार कर दिया गया है नेक्ट कोस्टन है दाएं हाथ के लेग स्पीनर गेंदबाज की बाल टपा पढ़ने पर आफ स्टंप की बजाए अंदर की तरफ मिडल स्टंप या लेग स्टंप की तरफ जाए तो उसे क्या कहेंगे तो दोस्तों उसे कहा जाएगा गुगली नेक्ट है किस उलम्पिक में बिजटाओं को मिडल स्वर्ण रजद और कास से नहीं दिये गए सबसे पहले जानिए कि बिजटाओं को मिडल देने की सुरुआत स्वर्ण रजद कास की हुआ 1904 सेंट लुइस उलम्पिक में तो जब 1904 से सुरु हुआ तो उनिशो में तो रोगा नहीं यहाँ पर राइट एंसर हो जाएगा 1904 से सुरु हुआ जिसमें लगातार जिया जा रहा है नेक्ट है उलम्पिक के छलो में उपर की तरफ कितनी छले होती है एसिया महादीब का प्रतिक काला अफ्रीका महादीब का प्रतिक हरा आशलिया महादीब का प्रतिक और लाल अमेरिका महादीब का प्रतिक यह पांच और छले पांच महादीब के प्रतिक होते हैं जो दुनिया के एक्ताव को प्रदस्कित करते हैं तो उलम्पिक के चलो पर उपर की तरफ कितने चल्ले होते हैं तो इस चल्ले बना कैसे जाता है दोस्तो अंग्रेदी के डबलू के समान बनता है तो यहां पर आप देख सकते हैं उपर के उपर में कितने चल्ले है तो तीन चल्ले हैं तो राइट एंसर क्या हो जाएगा तील ठेक है? एन नेक्स्ट पोस्टन है फादर हेंरी डिराउन किस देश के रहने वाले थे? तो दोस्तों ये स्टूर्जल लेंड के रहने वाले थे और इन्होंने ही ओलंपिक मोटो CTS, RTS, 40S की रचना की CTS, RTS, 40S यह फांश्टर, हॉयर, स्ट्रंगर, और टेज, और उच्छा, और बलसाली अब इसमें जुड़ गया है चवधा सब्सक्राइब टूगेदर इसका मतलब होता है एक साथ कम्मिनिटर जुड़ा है दोस्तों जैसे CTS, RTS, 4-year and कम्मिनिटर जो BPSC TR2 में पूछा हुआ था कम्मिनिटर मतलब टूगेदर यानि एक साथ नेक्श है दोस्तों निमिनिटर में क्या बिसम है तो इसमें बिसम है Olympic Order पुरुसकार नेक्श है भरत में किसे Olympic Order के स्वर्पदक से नमाजा गया है तो इसमें सबसे बड़ा पुरुसकार होता है Olympic Order पुरुसकार जो भरत में इंदरा गांधी को नमाजा गया है नेक्श है योनेक्श नामक बहुत चर्चित कमपनी जो खेलों के उपकरण जैसे बेन्विंटर्ण, गोल्फ, टेनिस आधी उपकरण बनाता है उसका संबन्द किस देश से है तो इसका संबन्द है जापान से नेक्श है एक मात्र भारती खेलाडी का नाम बताईए जिसे भारत के सरोच तीनों खेल पुरुषकार अरजुन पुरुषकार राजुगांदी खेलतन पुरुषकार दोड़ाचार पुरुषकार मिले हैं वो हैं दोस्तों पुलिला, गोपी चंद्र, वेमिंटर, खिलाडी एन कोच दोनों हैं नेक्स्ट है ओमेगा नामक कमपनी किस देश से है यह सूर्जय लेंड नेक्स्ट है एडिडाश कमपनी का संबन्ध किस देश से है यह जर्मनी से है लेक्ष दोस्तों भारत का गोल्डर उलम्पिक किसे कहा जाता है तो दोस्तों भारत सबसे पहले भारत ने भाग लिया उनिशो पेरिस फ्रांस में लेकिन अधिकारे गृप से भाग लिया भारत नी उनिशोट हाइस एमस्टरडम हालें उलम्पिक में जिसमें भारत ने सबसे पहले हाकी में स्वड़ पदक का या जिसमें कफ्तार थे जैपाल से हाकी में भारत ने उलम्पिक में अभी तक में कुल आठ स्वड़ पदक एक रजन और तीन कासे पदक जीते हुए हैं यानि कुल 12 पदक जिसमें से 1928 से स्टार्ट होकर लाश्ट में स्वड़ पदक 1980 मासकों तक जीते और 1960 में इन्होंने रज़त पदक हाकी में रज़त पदक भारत में जीता है और कासे पदक 1960 वा 1972 वा 2020 के उलम्पिक में जीता है इस प्रकार 801 रज़ा 3 कासे पदक जीते हैं नेक्ट है उस अभ्यास को क्या कहते हैं जिसमें कंतिवरता तथा कंतिवरता की साथ अभ्यास करते हुए ऑक्सिजन ग्रहित की जाती है तो दोस्तो कंतिवरता किसमी होती है जो इंड्रियल्ज वाली खेल होती है जारे समय की खेल होती है एरोबिक क्रियान होती है और आक्सिजन के साथ किसमी होता है एरोबिक एरोबिक मतलब आक्सिजन के साथ यहां पर एरोबिक आपकर राइट हो जाएगा और हाई तिविता होता आक्सिजन के बिना होता तो अन एरोबिक हो जाता एक कोस्टन भी पूछा हुआ था दोस्तो एक भी कोस्टन ऐसा नहीं था जो आपको न बताया गया हो नेक्षा दोस्तो BMI याली Body Mass Index क्या मापता है तो दोस्तो यह सरी की वसा को मापता है यह कोस्टन भी आया हुआ था नेक्षा दोस्तो जोड की उस छमता को क्या कहते हैं जिसमें वह लंबी प्रसार तक करने में शायक होता है तो greater range of moments लंबे प्रसार तक तो ओ होता है flexibility, लचीलापन, लचकता ठीक है नेक्षा दोस्तो OCOG क्या है तो OCOG जो है उलंपिक का आयोजन करने वाली एक संस्था है नेक्षा दोस्तो निम्न में से सरीर की सबसे मजबूत मांस पेसी कोन है तो सबसे strongest muscles है जबड़े की मांस पेसी यानि मस्येटर muscles सबसे बड़ी muscles है Brutus, Maximus, कुलहे की सबसे लंबी muscles है Sartorius सबसे छोटी muscles है कारका Stipedius, याद रखेगा नेक्षा है सरी का सबसे मजबूत अस्थी कोन है सबसे मजबूत अस्थी होता है जबड़े की Mandible अब सबसे नंबी अस्थी होती है Junk की Femur सबसे छोटा अस्थी होता है कारका Stipus Next है Foundation of Physical Education नामक बुस्तक के लिखक कौन है तो Foundation of Physical Education के लिखक है Charles से बूसर Next है निवने में से किस रूप को Psycho-matic की स्रेड़ी में रखा गया है तो दोस्तो साइको समेटिक जो है मनोतेही की रोग कहा जाता है अस्थमा को यानि दमा को Next है दोस्तो कम से कम कितने खिलाड़ी Basketball match को सुरू करने के लिए चाहिए होता है तो 5 खिलाड़ी कम से कम 5 खिलाड़ी Next है उस खिलाड़ी का नाम बताएं जिसमें 1924 पेरिस उलम्पिक में 100 मीटर फ्रीश टाइल में सुरू पदक गीता बाद में या खिलाड़ी हालियूड में टारजन नाम से मसहूर हुआ तो दोस्तो आपको पता यह है या खिलाड़ी कौन है या खिलाड़ी है जोनी बेश्ट मुलर कौन है जोनी बेश्ट मुलर जैसे कि दोस्तों जोनी बेश्ट मुलर जो है 1924 पेरिस फ्रॉंस में 100 मीटर वद 400 मीटर फ्रीश टैल में तैराकी में सुरू पदक गीती थे बाद में यही हालिबून में टॉर्जन नाम से प्रसिद हुई और उसकी बाद मार्क सुिज्ट जो 1972 म्यूनिक पस्टमी जर्मनी में 700 पदक का रिकार्ड बनाया उसकी बाद इनके रिकार्ड को तोड़ा था अमेरिका के माइकल फेप्स 2008 में 800 पदक जीत कर जिसमें से माइकल फेप्स ने को मैडल विनिंग मसीन के नाम से भी जाना जाता है इन्होंने माइकल फेप्स ने तराकी में 28 मेडल जीते हैं जिसमें से 23 गोल्ड 3 सिल्वल 2 ब्रांज मेडल 28 मेडल में 2004 50 जीते जिसमें 6 स्वर प्लस दो का स्वाज्य पदक फी 2008 में अठो स्वाज्वल пон से आ पड़क जीते फी 2012 कimana लंडन उलंड़क में 6 पड़क जीते जिसमें 4 स्वाज्य विए रिज्य गोल 2016현 लियुश्यल उलंबिक में श्भक जिते जिसमें 5 Display एक रज्य फ्लो जो के नाम से किस महिला खिलाडी को जाना जाता है तो ओ है फ्लोरेंस ग्रिफ्ट जोईनर नेक्स्ट है हमारे सरीर को निम्न में से कौन सा रोग प्रतिरोधक छमता पदान करता है वो होता है वाइट बलर्ड शेल्ड यानि की स्वेत रग्त कोशिकाएं नेक्स्ट है निम्न में से स्वास्त समंधी सारी स्वास्ता का कारक नहीं है तो दोस्तों फिजिकल फिटनेस को दो भागों में बटा गया है health related physical fitness यानि स्वास समंधी साइज स्वास्ता and motor skills related physical fitness जो health related physical fitness है उसके अंतरगत muscular strength muscular endurance cardio respiratory endurance flexibility and body composition आता है and motor skills physical fitness में strength endurance flexibility coordination abilities आता है इसमें इसी पूछा है कि कौन स्वास समंधी साइज स्वास्ता का कारक नहीं है तो मांस्पेसी ताकत यानि muscular strength है मांस्पेसी साइज सिंता यानि की muscular endurance भी है body composition भी है लेगे speed यानि चाल यह है यह motor skin related है इसलिए यह स्वास समंधी सारी स्वास्ता का कारक नहीं है नेश्ट है सारुएक सिछा का मक्का किसे कहा जाता है तो दोस्तों सारिड सिछा का मक्का कहा जाता है N.I.S. Pateryalah को यहनि कि नेथा की सुभास National Institute of Pateryalah को सारीड सिछा का मक्का के नाम से जाना जाता है एसिया का सबसे बड़ा खेल संस्थान भी इसको कहा जाता है मतलब N.S. N.I.S. Pateryalah जो है एसिया का सबसे बड़ा खेल सा इस्थान है और इसकी इस्था अपना साथ मईए 1961 में हुआ था पटियला के मोती वाउग पहले पंजाम में नेक्स्ट है हमारी चल संदिया यानि कि जो मुवेबल जुएट है किस प्रकार के कॉटिलेज होती है कॉटिलेज यान जो उपास्या होती है वो लचीला होता है तीन प्रकार के होती है इलाश्टिक, फाइबर, फाइबर एंड हाईलाइज तो जो हमारी संदिया पर होती है वो हाईलाइज फाइबरो कॉटिलेज एंड हाईलाइज कॉटिलेज दोनों होता है सबसे जदा हाइलाइन कोडिलेश होता है यहाँ पर को और को दोनों राइट हो जाएगा नेक्ट है हिदय की परतों में कौन सा तरल पदात भरा रहता है तो हिदय जो है तीन मांस पेसियों की परतों से बना होता है पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम पेरिकार्डियम की परतों में सेर्यस नामक द्रवभरा रहता है नेक्ट कोचन है एन इस पर्टियाला में कितने दिन का विभिन खेलू का सर्टिफिकेट कोर्स कराए जाता है तो इसमें छे सब्ता है यानि की दिर महनी का सर्टिफिकेट कोर्स कराए जाता है याद रखेगा कोशन सभी important है नेक्स्ट है विकिट कीपर कैच लेते समय अपने दोनों हाथों को नीचे की तरफ क्यों खिचता है यह Newton के किस नियम प्राधायत है दोस्तों तो यह क्यों यह Newton के दूसरे नियम के कारण होता है क्योंकि जो सम्वेग होता है गती की जिसा में होता है नेक्स्ट है एक लंबी रेस के धावक में निल में से सबसे अधिक खपत किसकी होती है तो लंबी रेस यानि की इंडुरेंस की बात हो रहा है सहन सिर्था की बात हो रहा है तो समंसिर्टा में हमेशा कार्बो हायडिर किया सकता जदा होगी और इस्ट्रेंथ में बाडि बिल्लिंग फूट प्रोटीन किया सकता जड़ा होगी नेश्ट है एक मिनट में निले द्वारा बाहर आये रक्त की मातरा को क्या कहते हैं दोस्तों ये भी कोशन आया था कार्डियक आउट्पूट इसे कहा जाता है एक मिनट में हिदे के निले द्वारा बाहर आये रक्त को कार्डियक आउट्पूट और एक धड़कन में दिलेदवरा पंप कियेगे रट्ब को इस्ट्रोक वयल्यम कहा जाता है जो 70 ML होता है और काडियक आटपूट घ्याद करने का सुत्र होता है इस्ट्रोक वयल्यम गुड़े heart rate यानि 70 ML आपका होता है इस्ट्रोक वयल्यम और 72 बार होता है एक मिनट में आपका हार्ट रेट तो 70 गुड़े 72 का अगर गुड़ा करेंगे तो 50.04 लीटर आपका राइड होगा यानि काडेक आर्पोर यानि एक मिनट में होता है 50.04 लीटर नेश्ट है निमने में से अधिक सक्री कारक कौन सा है जिसके कारण खिलाडी को चोट लगती है तो दोस्तों खेल के निमों का पालन न करना यह सभी कारक है लेकि सबसे सक्री है खेल के निमों का पालन न करना तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें से आपको practice set एक के अभ्यास 1 का practice कराया गया है इसी तरह मैं daily basis आपको practice कराती रहेंगी और जो भी doubt होगा comment में जरूँ बताइए मैं डाउट किलियर करने की पूरी कोशिस करूँगी तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में नेक्स टॉपी के साथ नेक्स प्रैक्टिस सिट के साथ तब तक के लिए जैए